जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से ही और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊँगी कि माँ को अगर आप चुनरी अर्पित करते हो, माँ को लाल रंग की चुनरी क्यों अर्पित की जाती है और इसके पीछे का क्या जो है महत्व रहता है, और आप जब चुनरी अर्पित करते हो तो आपको चुनरी अर्पित करने से क्या-क्या लाभ होते हैं। माँ की चुनरी का माँ के सोलह सिंगारों में बहुत ही बड़ा महत्व रहता है और जो भगत नित्य नियम से माँ को चुनरी अर्पित करते हैं उसमें चुनरी में ये होता है कि अगर आप अपनी कुल देवी को, को या फिर माँ दुर्गा के कहीं भी मंदिर में जाते हैं, माँ काली के मंदिर में जाते हैं, तो आपको जो है चुनरी ज़रूर अर्पित करनी चाहिए माता रानी को। इससे आपके जो मन के भाव हैं और जो आपके मन में जो मतलब ऐसा रहता है, कुछ लोगों का ऐसा रहता है कि उनके काम बनते ही नहीं है, बनते कामों में भी रुकावटें आ जाती है और जिन लोगों के कामों में इस तरह की रुकावटें होती हैं, कॉन्फिडेंस नहीं होता है, बहुत मेहनत करते हैं फिर भी उनको फल नहीं मिलता है, तो ऐसे लोगों को माँ को ज़रूर अर्पित करनी चाहिए चुनरी लाल रंग की। आपको जो है अष्टमी के दिन, नवमी के दिन, माता की चौदस हो या फिर कोई भी विशेष दिन आपने चुन रखा है या शनिवार का दिन हो, कोई भी दिन हो, उस दिन आपको जो है माता रानी को चुनरी जरूर अर्पित करनी चाहिए। माँ को चुनरी अर्पित करने से आपके घर में जिन भक्तों के ऊपर माँ की चुनरी का ओढ़न हो जाता है, माँ की चुनरी की छाया हो जाती है, उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। और जिस घर में माँ की कृपा हो जाती है और जिस भगत के ऊपर करुणामयी माँ जगत जननी के आशीर्वाद हो जाता है, उसके किस्मत के सितारे अपने आप ही खुल जाते हैं, चमक जाते हैं। कहते हैं कि आ, आ, तुझे चुनरी चढ़ाऊं माता मेरे सिर हाथ रख दे, और लाल चूड़ा पहनाऊं माता मेरे सिर हाथ रख दे। तो ये माँ का ही जो है हमारे भाव होते हैं कि हम अपनी जगत जननी को, अपनी माँ को, अपनी शेरों वाली माँ को, अपनी दुर्गा माँ को, अपनी काली माँ को चुनरी अर्पित करते हैं। जिन भक्तों के मन में ये रहता है कि हमारा जो है सरकारी नौकरी नहीं लगती है या हमारे कारोबार में उन्नति नहीं होती है, हमारा घर में जो है धन धान्य नहीं रहता है, या जिन भक्तों ने माता रानी की कोई भी मूर्ति घर में रख रखी है, बहुत सारे लोग भगत क्या करते हैं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अपने घर में माँ की मूर्ति तो रखते हैं पर उसमें कभी भी चुनरी नहीं चढ़ाते हैं, खाली ऐसे ही रखते हैं। तो ये अपमान होता है माँ की मूर्ति का। आपको हमेशा लाल रंग की चुनरी जो है माता रानी की मूर्ति पर उड़ानी चाहिए, चाहे वो मूर्ति आपकी छोटी ही क्यों ना हो।
ज़रूरी नहीं है कि बड़ी मूर्ति हो कि तभी आपको चुनरी चढ़ानी है, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। छोटी ही मूर्ति हो पर आपको उस मूर्ति पर उतनी ही छोटी सी चुनरी लेकर जो है आपको माता रानी को ज़रूर ओढ़ानी चाहिए। इससे जो है आपके भाव और माँ के प्रति आपका जो भाव है वो आपके ऊपर माता रानी की कृपा भी रहती है। कहते हैं कि जैसी जिसकी भावना मैया वैसा ही फल दे, तो आपकी भावना जैसी होगी वैसा ही आपको माता रानी फल भी देती हैं। बहुत सारे भगत ऐसा करते हैं कि जैसे कि हम कोई भी चुनरी अगर ले जाते हैं, मान लो आप किसी भी चौकी पे जाते हैं, किसी के भी दरबार में जाते हैं, माता रानी के दरबार में जाते हैं और वहाँ से आपको चुनरी मिल जाती है, तो ये आपका बहुत बड़ा सौभाग्य होता है कि आपको माँ का आशीर्वाद मिल गया है और उस आशीर्वाद को हमें रुलाना नहीं चाहिए, मतलब हमें फेंकना नहीं चाहिए। कई लोग क्या करते हैं, इधर उधर ले जाते हैं, घर में ले जाते हैं या फिर अपने बेड में रख देते हैं या कहीं ऐसी जगहों पे रख देते हैं, बस उसकी बेकदरी हो जाती है। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप उस चुनरी को नहीं ओढ़ सकते हो तो आप किसी मंदिर में ही उसको दान दे दीजिए या माँ के जो है नवरात्रि में कहीं मंदिरों में दे दीजिए या फिर बहते हुए दरिया में आपको सहला देना चाहिए। चुनरी का कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। अपमान करने से आपके घर में दोष लगता है, आपकी भक्ति में जो है दोष उत्पन्न होता है, आपकी जो पूजा पाठ मंत्र जाप यंत्र आप करते हो उसका आपको कोई फल नहीं मिलता है। अगर आपने चुनरी का अपमान किया, एक किस्म का आपने माँ का ही अपमान किया। और जिस माँ को आप नित्य नियम पूजा पाठ भक्ति भाव करते हैं, जो जगत की माता हैं और जो सबके ऊपर अपनी दया दृष्टि बनाती है, कभी किसी की झोली खाली नहीं रखती हैं, सभी को अन्न देती हैं, सभी को धन देती हैं, सभी को ज्ञान देती हैं, सभी को बुद्धि देती हैं, सभी को बोलने का जो है समर्थ देती हैं, तो ऐसी माँ जगत जननी का अपमान नहीं करना चाहिए और चुनरी हमें ज़रूर अर्पित करनी चाहिए। इसके बहुत सारे लाभ होते हैं, बहुत सारे बेनिफिट होते हैं और लाभों के लिए कभी भी कोई भी चीज़ माँ को अर्पित मत करना। आपको अपने भाव से ही माँ को कोई भी चीज़ अर्पण करनी चाहिए, बस आपके भाव अच्छे होने चाहिए और सच्चे होने चाहिए। आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो माँ के इस प्यारे चैनल को भी जरूर Subscribe कीजिए, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुँच जाए। चलिए, जय माता।